लॉकडाउन के चलते मृतकों की अस्थि कलशों को गंगा में विसर्जन करना परिजनों के लिए बड़ी चुनौती बना हुआ है। ऐसे में चौमू विधायक रामलाल शर्मा ने मृतकों के परिजनों की वेदना को समझते हुए हरिद्वार के लिए निःशुल्क बस की व्यवस्था की है। जिला प्रशासन और उत्तराखंड सरकार से अनुमति मिलने के बाद चौमू से दूसरी बस रवाना की गई, जिसे भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मौके पर विधायक रामलाल शर्मा, नगरपालिका चेयरमैन अर्चना कुमावत समेत कई लोग मौजूद रहे।